नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, SSC GD 2022 की परीक्षा के लिए हिस्ट्री की क्लास मैंने शुरू की थी। हिस्ट्री में हम पढ़ रहे थे आधुनिक भारत को, Modern History को। Modern History से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हो सकते हैं उनको हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। इसका पार्ट वन जो है ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है तथा आज हम पार्ट टू को यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन जो है असत्य है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में इसमें से कौन था, कौन सा कथन जो है असत्य दिया गया। आपको असत्य कथन की जो है पहचान करनी है, फटाक से इसका आंसर दीजिए आप। तो आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो पहला कथन क्या दिया गया है, उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक लिखी थी, बिल्कुल सही दिया गया है। सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक के लेखक कौन थे, तो स्वामी दयानंद सरस्वती थे। तो पहला कथन आपका बिल्कुल सही दिया गया है। दूसरा कथन क्या दिया गया है, वे आर्य समाज के संस्थापक थे। क्या इनके द्वारा आर्य समाज के स्थापना, सॉरी ये ब्रह्म समाज के संस्थापक थे ना, तो ये ब्रह्म समाज के संस्थापक थे नहीं, ब्रह्म समाज के संस्थापक ये नहीं थे। <clears throat> तीसरा कथन क्या दिया गया है, उनका जन्म जो है गुजरात में हुआ था, तो यह भी कथन आपका बिल्कुल सही दिया गया, गुजरात में इनका जन्म हुआ था। इसके बाद वह आर्य समाज के संस्थापक थे, बिल्कुल सही दिया गया है। आर्य समाज की स्थापना जो है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही करी गई थी। आप याद रखिएगा 1875 ईस्वी में, 1875 ईस्वी में जो है कहाँ पर, तो बम्बई में, बम्बई में जो है आर्य समाज की स्थापना करी गई थी दयानंद सरस्वती के द्वारा, तो इसे आप याद रखिएगा। तथा दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था, इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा एक और इनका फेमस नारा था भारत भारतीयों के लिए, इसे भी आप याद रखिएगा, भारत भारतीयों के लिए यह नारा भी दिया गया था। किसके द्वारा, तो दयानंद सरस्वती के द्वारा। मतलब आर्य समाज की जिस, जि, जिसकी स्थापना इन्होंने की थी उस आर्य समाज का एक फेमस स्लोगन था, एक फेमस नारा था भारत भारतीयों के लिए, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा एक फैक्ट जो लगातार एग्जाम में पूछा जाता है स्वामी दयानंद सरस्वती से रिलेटेड, वह है कि जो है दयानंद सरस्वती को जो है भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता है। आप याद रखिएगा, दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता। तो ये सारे एडिशनल फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। तो इसमें से राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, कौन सा कथन असत्य था, तो आपका ऑप्शन बी वाला कथन असत्य था। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। प्रार्थना समाज के यहाँ पे संस्थापक पूछे जा रहे हैं कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे।
तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आत्माराम पांडुरंग, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आत्माराम पांडुरंग के द्वारा जो है प्रार्थना समाज की स्थापना करी गई थी, तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी दिया गया है बिल्कुल सही दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को किस केस में फांसी की सजा हुई थी? आपको बताना है भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को किस केस में फांसी की सजा हुई थी। तो आप याद देखिएगा लाहौर षड्यंत्र केस, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। लाहौर षड्यंत्र केस के मामले में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा हुई थी। आप याद देखिएगा तेईस मार्च, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को इन तीनों लोगों को जो है फांसी दी गई थी। तो आप इसे याद देखिएगा लाहौर षड्यंत्र केस में तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। भगत सिंह का स्मारक कहाँ पर स्थित है? आपसे पूछा जा रहा है कि भगत सिंह का स्मारक कहाँ पर स्थित है। तो भगत सिंह का स्मारक आपको मिलेगा कहाँ पर? तो फिरोजपुर में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, फिरोजपुर में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से प्रेरित था? आपको बताना है कि फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से इसमें से कौन प्रेरित था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान जो था यह फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से बहुत ही ज़्यादा प्रेरित था, तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित होकर ही जो टीपू सुल्तान था उसने श्रीरंगपट्टनम में जो है स्वतंत्रता का एक वृक्ष भी लगवाया था। आप याद रखिएगा फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित होकर जो टीपू सुल्तान था इसने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में एक स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया था तथा जैकोबियन क्लब का सदस्य भी बना था। इसे भी आप याद रखिएगा, जैकोबियन, जैकोबियन क्लब का <clears throat> जैकोबियन क्लब का यह सदस्य भी बना था और फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से प्रभावित होकर इसके अलावा श्रीरंगपट्टनम में इसने स्वतंत्रता का वृक्ष भी लगवाया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, सत्रह सौ सत्तावन का जो फेमस प्लासी का युद्ध हुआ था यह वर्तमान भारत के किस क्षेत्र में लड़ा गया था? आपसे पूछा जा रहा है। <clears throat> प्लासी का युद्ध जो है वर्तमान भारत के किस क्षेत्र में लड़ा गया था आपको बताना है। तो आप याद रखिएगा पश्चिम बंगाल में यह लोकेशन आपको मिलेगी। कहाँ पर? तो पश्चिम बंगाल में यह लोकेशन मिलेगी आपको प्लासी, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। तथा यह जो फेमस प्लासी का युद्ध था <clears throat> यह जो फेमस प्लासी का युद्ध था कब लड़ा गया था? तो आप याद रखिएगा यह जो प्लासी का युद्ध था लड़ा गया था तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को।
तेईस जून, एग्जैक्ट डेट आपको पता होनी चाहिए, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को जो है प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। इसके बारे में आप याद देखिएगा, अंग्रेजों और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तथा उस समय अंग्रेजी सेनापति कौन था? तो रॉबर्ट क्लाइव था उस समय अंग्रेजों का सेनापति, तथा प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय होती है। तो ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। तो पश्चिम बंगाल में वर्तमान में लोकेशन आपको मिलेगी प्लासी की। अगला प्रश्न आपके सामने है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने करी थी? लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की जो स्थापना है किसके द्वारा करी गई थी? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप याद रखिएगा, लंदन में जो होम रूल सोसाइटी थी इसकी स्थापना करी गई थी श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा। किसके द्वारा? तो श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा जो है लंदन में home rule Indian home rule society की जो है स्थापना करी गई थी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, नाम इनका क्या है? तो श्याम जी कृष्ण वर्मा। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया, ऑप्शन डी आप याद कर लीजिएगा। इन्होंने लंदन में जो है Indian home rule league, Indian home rule society की स्थापना करी थी। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसने गदर पार्टी का गठन किया था? गदर पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? और लाला हरदयाल के द्वारा। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, लाला हरदयाल के द्वारा जो है गदर पार्टी का गठन किया गया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, एक नवंबर 1913 को, डेट भी आप याद कर लीजिएगा, एक नवंबर 1913 को जो है लाला हरदयाल के द्वारा गदर पार्टी का जो है गठन किया गया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। कहाँ पर किया गया था? तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में। कहाँ पर? तो अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना करी गई थी तथा सोहन सिंह भाकना जो है इसके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे। लाला हरदयाल इसके प्रथम मंत्री तथा काशीराम जो इसके कोषाध्यक्ष बने थे गदर पार्टी के। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत में पहली जो फ्रेंच फैक्ट्री थी कहाँ पर स्थापित की गई थी? भारत में पहली फ्रेंच फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की गई थी? तो आप याद रखिएगा, भारत में जो पहली फ्रेंच फैक्ट्री थी यह सूरत में स्थापित की गई थी। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, सूरत में। अंग्रेजों के द्वारा पहली फैक्ट्री की स्थापना सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में किस नदी के किनारे की गई थी? तो आप याद रखिएगा, अंग्रेजों के द्वारा पहली फैक्ट्री की जो स्थापना थी सोलह सौ इक्यावन में किस नदी के तट पर की गई थी? तो हुगली नदी पर, पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे ही सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री की स्थापना करी थी। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वह रानी जिसे जिसका उपनाम जो है ब्लडी मैरी था, वह रानी जिसका उपनाम ब्लडी मैरी था, उस रानी का आपको नाम बताना है जिसका जो उपनाम था ब्लडी मैरी था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ब्लडी मैरी किस रानी का नाम था? तो मैरी प्रथम का, याद रखिएगा मैरी प्रथम का नाम जो है ब्लडी मैरी था। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। यह जो प्रश्न है आपका सी एच एस एल में पूछा गया प्रश्न है, तो इसे आप याद रख सकते हैं। सीमांत गांधी हम किसे कहते हैं? सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो आप याद रखिएगा खान अब्दुल गफ्फार खान। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी के नाम से हम जानते हैं, तो आप इसे याद रखिएगा। फ्रंटियर गांधी इंग्लिश में आप इनको हम बोलते हैं और हिंदी में सीमांत गांधी इनको हम बोलते हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस अखबार का संपादन जो है दादा भाई नौरोजी ने किया था? इसमें से वह कौन सा अखबार था जिसका संपादन दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था? फटाक से इसका आंसर देने की आप कोशिश करिए। तो इसमें से किस अखबार का संपादन जो है दादा भाई नौरोजी ने किया था? तो इसमें से आपका क्या हो जाएगा? राफ्त गुफ्तार। यहाँ पे रास्त नहीं राफ्त होता है, राफ्त गुफ्तार। इसका जो संपादन था यह किसके द्वारा किया जाता था? तो आप याद रखिएगा इसका संपादन किया जाता था आपके दादा भाई नौरोजी के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट अन्य अखबार भी थे जो निकाले जाते थे आपके दादा भाई नौरोजी के द्वारा। एक हो गया आपका वॉइस ऑफ इंडिया, याद रखिएगा voice of India, voice of India, इसका संपादन भी जो है दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। तथा इसके अलावा poverty and un British rule in India, इसका भी संपादन जो है दादा भाई नौरोजी ने ही किया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, आपसे डायरेक्टली इसके बारे में पूछा जा सकता है। इसके अलावा ऑप्शन ए आप देख पा रहे हैं, संवाद कौमुदी, यह पत्रिका किसके, इसके, इसके संपादक कौन थे? तो संवाद कौमुदी के संपादक थे राजा राम मोहन रॉय। तो आप इसे याद देखिएगा, संवाद कौमुदी के संपादक कौन थे? तो राजा राम मोहन रॉय थे। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा मिरात उल अखबार, मिरात उल अखबार का भी संपादक कौन था? तो राजा राम मोहन रॉय ही थे। तो इनके बारे में आप याद रख सकते हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से एक मराठी पाक्षिक समाचार पत्र पत्र था जिसका नाम था बहिष्कृत भारत, यह किसके द्वारा शुरू किया गया था? बहिष्कृत भारत की शुरुआत किसके द्वारा करी गई थी?
तो बहिष्कृत भारत जो था यह एक मराठी पाक्षिक समाचार पत्र था। इसकी शुरुआत करी गई थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके अलावा मूक नायक, मूक नायक का भी संपादन जो है करते थे आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावा आयोजित किया था? जो फेमस चटगांव का शस्त्रागार हमला था यह किसके द्वारा आयोजित किया गया था, आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद रखिएगा, प्रसिद्ध जो फेमस चटगांव का शस्त्रागार हमला था यह आयोजित किया गया था सूर्य सेन के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा सूर्य सेन, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो दिया गया बी वाला बिल्कुल सही दिया गया है। यहाँ पे पूरी डिटेल लिखी गई है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चटगांव शस्त्रागार हमला 1930 में हुआ था। बंगाल के क्रांतिकारियों में सूर्य सेन, जिनको मास्टर दा के नाम से भी जानते हैं, द्वारा स्थापित इंडियन रिपब्लिकन आर्मी का विशिष्ट स्थान था। बंगाल के क्रांतिकारियों में जो है इंडियन रिपब्लिकन आर्मी का विशिष्ट स्थान था तथा इन्हीं सूर्य सेन के द्वारा ही चटगांव शस्त्रागार पर अधिकार कर लिया गया तथा चटगांव का जो संपर्क था वह बंगाल से काटने की कार्यवाही करी गई थी, लेकिन बाद में ये पकड़े जाते हैं अगर तथा अंग्रेजों के द्वारा बहुत बुरी सजा इनको मिलती है तथा इनको इनकी हत्या भी शायद कर दी जाती है इस घटना के बाद सूर्य सेन की। तो इसे आप याद रखिएगा। तो सूर्य सेन ने ही जो है चटगांव शस्त्रागार पर हमला किया था, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो 1930 में यह चटगांव शस्त्रागार हमला हुआ था, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, स्वतंत्रता संग्राम के समय सबसे कम आयु के शहीद कौन थे? स्वतंत्रता संग्राम के समय सबसे कम आयु के शहीद आपके कौन हो जाएंगे? खुदीराम बोस। आप याद रखिएगा सबसे कम आयु के जो शहीद थे ये थे <coughs> खुदीराम बोस, जो मुजफ्फरपुर का बदनाम जज था, उसकी हत्या का असफल प्रयास करने के कारण इन्होंने जो है किंग्सफोर्ड के ऊपर बम फेंक दिया था, जिस कारण से अंग्रेजों ने इनको फांसी की सज़ा दे दी थी। बहुत ही कम उम्र में ये शहीद हो गए थे, तो इनका नाम है खुदीराम बोस। यहाँ पे कल मैंने इसके बारे में पूरे डिटेल में आपको बताया था। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अप्रैल 1908 में खुदीराम बोस व प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर के बदनाम जज किंग्सफोर्ड की हत्या करने का असफल प्रयास किया था। इस घटना के उपरांत प्रफुल्ल चाकू चाकी ने जो खुद को गोली मारकर अपने आप अपने आप को शहीद कर लिया और खुदीराम बोस को अंग्रेजों ने फांसी की सजा दे दी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, किसने कहा था आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं? किस यह कथन किसका है? आपको बताना है कि आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? भगत सिंह के द्वारा यह कहा गया था, तो आप इसे याद रखिएगा भगत सिंह। निम्नलिखित में से किस कारागार में पंडित रामप्रसाद बिस्मिल को फांसी हुई थी? पंडित रामप्रसाद बिस्मिल को किस कारागार में फांसी हुई थी?
तो आप याद देखिएगा गोरखपुर में। गोरखपुर में जो है फांसी की सजा दी गई थी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आपसे डायरेक्टली इसके बारे में पूछा जा सकता है, तो इसे आप याद देखिएगा पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को जो है फांसी की सज़ा कहाँ पर हुई थी? तो इनको फांसी की सज़ा हुई थी गोरखपुर में। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी का अध्यक्ष का अध्यक्ष था? आपको बताना है। तो गदर पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? आप याद रखिएगा सोहन सिंह भाकना। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी दिया गया है बिल्कुल सही दिया गया, सोहन सिंह भाकना जो है ये गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष थे। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति, उस व्यक्ति का आपको नाम बताना है जिसने विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना करी थी। विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना करने का श्रेय किसको जाता है? तो आप याद देखिएगा राजा महेंद्र प्रताप। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए है बिल्कुल सही जाएगा, राजा महेंद्र प्रताप के द्वारा गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना करी गई थी। करी गई थी कहाँ पर? तो 1915 में अफगानिस्तान में। आप याद देखिएगा अफगानिस्तान में जो है इन्होंने 1915 में अंतरिम सरकार का गठन किया था। इनका नाम था राजा महेंद्र प्रताप, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पे देख पा रहे हैं पूरी डिटेल लिखी गई है गदर पार्टी के से रिलेटेड सारी डिटेल को आप पढ़ लीजिएगा, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं राजा महेंद्र प्रताप और बरकतुल्ला ने 1915 में अफगानिस्तान के अमीरों की मदद से काबुल में अंतरिम सरकार का गठन किया था। तो ये भी चीज, ये भी आप याद कर लीजिएगा। इसके अलावा ऊपर की जो जानकारी आपकी गदर पार्टी से रिलेटेड है तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा। दोनों ही प्रश्नों के यहाँ पे जो दो प्रश्न आपके यहाँ पे हैं उनकी डिटेल यहाँ पे लिखी गई है आंसर में। इसके बाद अगला प्रश्न है, <clears throat> कौन भारतीय क्रांति की माँ कहलाती हैं? हम किन्हें भारतीय क्रांति की माँ कहते हैं आपसे पूछा जा रहा है। भारतीय क्रांति की माँ जो है किसे कहा जाता है आपको बताना है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप याद रखिएगा मैडम भीकाजी कामा को। किसको? तो मैडम भीकाजी कामा को जो है भारतीय क्रांति का माँ कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस महिला ने भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराया था? तो भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराने का जो श्रेय है यह किसको जाता है? तो आप याद देखिएगा मैडम भीकाजी कामा को, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, मैडम भीकाजी कामा को। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 1907 में जर्मनी के स्टटगार्ट नामक शहर में द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इसमें भारतीय प्रतिनिधि के रूप में मैडम भीकाजी कामा ने हिस्सा लिया, जहां इन्होंने भारतीय तिरंगा को फहराया था। तो आपसे आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय तिरंगा को सर्वप्रथम बार कहाँ पर फहराया गया था मैडम भीकाजी कामा के द्वारा? तो जर्मनी के स्टटगार्ट नामक शहर में 1907 ईस्वी में। तो पूरी डिटेल आपके सामने लिखी गई है। अगला प्रश्न आपके सामने है, <clears throat> निम्नलिखित में से सबसे बाद में क्या हुआ था?
सबसे बाद में क्या हुआ था आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे बाद में आपका <clears throat> होता है बंगाल का विभाजन। बंगाल का विभाजन आपका 1905 में होता है, लेकिन ये सारी घटनाएं आपकी बहुत पहले होती हैं। अस्थायी बंदोबस्त आपका सत्रह सौ तिरानवे में होता है। इसके बाद वेलेजली के द्वारा सत्रह सौ अंठानवे से लेके 1805 तक जो है सहायक संधि लागू की जाती है। इसके अलावा हड़प नीति आपकी होती है कब से कब तक? 1848 से छप्पन तक। 1848 से छप्पन तक जो आपकी आती है हड़प नीति। तो इसके बारे में आप, आप याद देखिएगा। तो इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा। जो आपका बंगाल विभाजन है यह सबसे लास्ट में होता है, 1905 में जो है सबसे बाद में बंगाल विभाजन होता है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था? बंगाल विभाजन लागू कब हुआ था? तो 16 अक्टूबर 1905 को जो है बंगाल विभाजन लागू होता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, 16 अक्टूबर 1905 को। अगला प्रश्न आपके सामने है, बंगाल विभाजन के बाद कौन सा आंदोलन शुरू होता है? आपको बताना है बंगाल विभाजन के बाद कौन सा आंदोलन शुरू होता है। तो बंगाल विभाजन के विरोध में ही जो है आपका स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट होता है। तो इसे आप याद रखिएगा, बंगाल विभाजन के विरोध में ही आपका स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट होता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। 1905 में जब बंगाल का विभाजन किया गया था तो उस समय वायसराय कौन था? तो उस समय कर्जन जो है वायसराय था। तो उसी के द्वारा जो है बंगाल का विभाजन लागू किया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, कर्जन। अगला प्रश्न आपके सामने है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे, सविनय अवज्ञा आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन और रॉलेट एक्ट। इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे आपके सामने लिखे गए हैं। सविनय अवज्ञा के बारे में यहाँ पे सारी चीज़ लिखी गई है, इंपॉर्टेंट चीज़ पर लिखी गई है। इसके अलावा स्वदेशी आंदोलन के बारे में लिखा गया, लिखा गया है, भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में और रॉलेट एक्ट के बारे में। तो इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, और बंगाल विभाजन के समय जो है बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? बंगाल विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? सर एंड्रूज फ्रेजर, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, सर एंड्रूज फ्रेजर। निम्नलिखित में से कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था एवं पूर्व तथा पाश्चात्य के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक था? तो निम्नलिखित में से कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था एवं पूर्व तथा पश्चात के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, <clears throat> Rabindranath Tagore, यानी कि इन्होंने स्वदेशी आंदोलन की इन्होंने आलोचना करी थी। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, स्वदेशी आंदोलन मेनली जो कपड़े वपड़े जलाए जा रहे थे उनका इनको यह जलाने की बात नहीं करते थे मेनली रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसे आप याद रखिएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो रविंद्रनाथ टैगोर थे ये स्वदेशी आंदोलन के आलोचक थे तथा पूर्व तथा पश्चात के मध्य एक बेहतर संबंध के समर्थक थे। तो इसके के बारे में आप याद रखिएगा, रविंद्रनाथ टैगोर की यहाँ पे बात हो रही है।
तो दोस्तों इस प्रकार से कुछ अन्य प्रश्नों का यहाँ पे हमने Modern History के कंप्लीट कर लिया है। I hope यह वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। लगभग तीन से चार वीडियो और बनाए जाएंगे आपकी Modern History के। लगभग तीन से चार वीडियो में आपका Modern History लगभग कंप्लीट हो जाएगा, जो आपके SSC GD की परीक्षा के लिए काफ़ी होगा। तो इस सीरीज़ को आप फॉलो करते रहिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.